कि हैं गाइस वह सब तो कैसे हैं आप सब लोग वेलकम बाक्ट यूरून चैनल स्टेडी मोर विद दीपा गयादा वेलकम टू दी डेली हिंदू न्यूस एंड एडिटूरियल अनालिसस ऑफ 20 आप जून 2020 तो गाइस आज है 20 जून 2020 और है सेटर डे देखेंगे दा हिंदू क आपको सर्च वाक्स में टाइप करना है स्टेडी मोर विद दीपाग ब्रैकेट में UPSC लिखा है आप देख सकते होंगे यहाँ पर यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो डेली बेसिस पर आपको जो भी नोट्स होता है पीडिएफ नोट्स वह आपको प्रोवाइड कर दिया ज जो कि हम डेली एक्सपेक्टेड कोईशन डालते हैं डेली एक्सपेक्टेड आर्टिकल्स डालते हैं UPSC के पांडवी सो और यह जो वीडियो है यह बहुत जादे इंपोर्टेंट है क्योंकि इस पर बहुत जादे काम किया गया है और यह डेली एक्सपेक्टेड आर्टिक कर देना और टेलिग्राम चनल को जॉइन कर लेना तो देखते हैं हम लोग अपना न्यूस सबसे पहले न्यूस पेपर तो यहाँ पर यह न्यूस है हमाली यह वाली इंपोर्टेंट हुजाती है क्यों कि यहाँ पर एक कॉंटेक्स्ट है एन आई ए नेशनल इंवेस्टिकेश एजनसी क्या होती है तो उसके बारे में जानना हमाली बहुत जादे जरूरी है तो देखते हैं सबसे पहले एन आई ए के बारे में चीज़े जानेंगे यहाँ पर आपको नाम से समझ में आ रहोगा यह इन्वेस्टिकेशन एजनसी है जो कि टेरर के अगेंस्ट काम करती है टेरर से लड़ती है टेररिम्स से लड़ती है और यह एनक्ट करी गए 2008 में by the parliament of India 31st December 2008 में ठीक है यानि कि 31st December समझ लो यानि कि 2009 में यहाँ इसको फॉर्म करा गया और यह पास क्यों करा गया एक्ट क्योंकि यहाँ पर टेरर अटेक हुआ था मुंबई में ताज होटल में जो अभी टेरर अटेक हुआ था काफी साल पहले तो उसके बाद यहाँ पर इस बॉड़ी को फॉर्म करा गया और इसका हेड़कॉर्टर ने न्यूडाली में और इसके जो ब्रांचिस से वो गौहाटी कोची लगना हो मुंबई कोलकता राइपूर जमू में भी यहाँ पर जानना बहुत ज़रूरी बन जाता है जो इंडियन काफी से इसके फॉल फॉर्म है इंडियन काफी न्यू डैली में है और फॉर्म करी गई इसका काम क्या है जो हमारे चल्डरन के human rights हो उनको protect करना अगर उनके human rights को प्रोटेट करेंगे तो उनकी quality life बढ़ जाएगी ठीक है और इसका headquarter कहाँ पर दीन दियाल उपद्या है, Mark New Delhi में इसका headquarter है, तो ICCCW के बारे में पढ़ा, उसके बाद चलते हैं, आगे, यहाँ पर और important bodies है, वो कौन-कौन सी हमारी NHIA, यहाँ पर National Highway Authority of India, और साधी साथ हमारा NGT, National Green Tribunal, NGT के बारे में काफी बार डिसकस कर रहा है, क्योंकि डेली बेस इसके न्यूस में रहती है, तो NHIA और इन दोनों के बारे में देखेंगे, यही न्यूस का केरिये, जो NGT है, उसने हाँ पर पुल अप कर दिया है, National Highway को, क्योंगी हाँ पर NHIA हमारा यह authority, अच्छी तरीके से जो documents है, वो provide नहीं करा रही थी, तो उसको बात जान लेते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे NGT के बारे में, NGT क्या होती है, National Green Tribunal Act के बारे में काफी बार बात करी है, हमने 2010 में यह form हुआ, और यहाँ पर इसका काम क्या है, जो environmental issues है, जैसे की pollution वगरा होता है, ठीके, इसके against काम करना, इसको चीजों को tackle करते वे, यह हमारा इस body का काम है, साथे-साथ यहाँ पर जो हमारी National Highway Authority of India है, NHIA, इसका जो काम है, यह एक हमारी समवेदानिक agency है, Government of India की setup करी गई 1988 में, और यह responsible है, management of, यहाँ पर जो इसने 50,000 किलोमेटर की National Highway यहाँ पर बनाया हुआ है, और यहाँ पर दोनोंने MOU भी sign करा हुआ है, कि इस किसने इजरो और हमारे इस body ने, NHIA, और इसके प्रेजेंट जो चेर्मेन है, वो यहाँ पर सुखबीर सिंग संदू है, जो एक IIS officer है, ठीक है, तो अब यहाँ पर इस सारी चीज़े मिल गई हैं, आपको सारी चीज़े आपको ready-made notes मिलते हैं, तो आप जाकर join करें, और इसको तयार करते रहें, साथी साथ आपको कोई महनत करने की ज़रत नहीं है, जादे आपको notes बगएरा मिलते हैं, daily basis newspaper पर, ठीक है, और विल्कुल free है guys, यह कोई paid बगएरा नहीं है, उसके बाद चलते हैं, editorial हमाले important हो जाता है, क्योंकि हाँ पर editorial important है, यह वाले editorial में आज ख करें, defection हुआ कि एक party को छोड़के दूसरी party में घुशे, तो उसको लेकर यहाँ पर बात हो रहें कि anti defection law हो है, तो anti defection law किस रूप में है, यहाँ पर, जो 52nd amendment act हुआ हमारा, 91st amendment act हुआ, constitution का, वो हमाले important हो जाता है, इसके बारे में चीज़े जाननी बहुत ज़रूरी हो ज कहता है, कि जो defection law है, उसके अगेंस्ट यहाँ पर काम करा जाएगा, जो defection करेगा, उसको disqualify कर दिया जाएगा, ठीक है, जो party बदलेगा, ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पर, 91st amendment act 2003 का, यह जो council of ministers है, यहाँ पर यह का गया है, कि जो हमारे members है, उसको exceed बढ़ा नहीं सकते बिल्कुल भी, लोग सबागे members को बढ़ा नहीं सकते, ठीक है, और जो कम रहे ही, limit रहेगी, एक 12 तक रहेगी, 12 से आगे बिल्कुल भी नहीं बढ़ा सकते, ठीक है, और यह जो provision यह add करा गया, 91st amendment act 2003 में, उसके बाद चलते हैं, वापस, और देखते हैं, और क्या news है, हमाल कहां पर उसका काम क्या है, ठीक है, में काम क्या है, तो यह चार perspective चीज़े रखे करो, हर body की, यह चार चीज़े आपको याद होनी ही, होनी चाहिए, ठीक है, कब form हुई, क्या काम है उसका, और अब यहां पर यह news है, जो satellite image है, यह suggest कर रही थी, कि जो Chinese activity है, वो increase हो गई थी, before clash, जैसे की clash हो, अभी 20 army soldiers मारे गए, गालवान वैली में, तो जो यह clash हुआ, उसके लिए बात करी जा रही है, जो satellite image है, वो बता रही थी, Chinese activity increase हुए, जैसे की river वगरा को यह cross करने की अपना भी तरीके बता रहे थे, अब यहाँ पर National Investigation Agency का फिर से काम आ गया, National Investigation Agency के बार उसके बाद यहाँ पर next, यह article है, article हमाले important ही है, बड़ यह term है, यह important हो जाती है, इसके बारे में जानना जादे जरूरी है, जैसे की यहाँ पर आज कल आप news में देख रहे होंगे, तो एक चीज बहुत जादे famous हो रहे है, नेपोटिस्म, बॉलिवड को लेकर नेपोटिस है, ऐसे ही यहाँ पर नेपोटिस्म, बिल्कुल सेम बात, दोनों एक से ही related words है, ठीक है, उसको लेकर का जा रहा है, आगे चलते हैं, आगे और देखते हैं, क्या important है हमारे लिए, important है यहाँ पर NDRF आता है, National Disaster Relief Fund, जैसे की COVID-19 चल ला है, उसके लिए कोई relief fund होना चीए, तो उसके लिए बात करी जारी है, जैसे कि हमने समने PMCare Fund जमा करा है, PMCare Fund के बारे में सबको पता होना चीए, वरना नहीं पता है, तो मैं आज बता दूँगा, बट पहले हम लोग National Disaster Relief Fund के बारे में जान लेता है, यह सेट अप करा गया, section 46 के according में, यहाँ पर Disaster Management Act 2005 में इस का main purpose क्या है, जो relief देना और यह जो expenses खडचे करना, कि जो attack है, जो मतलब जो भी चीज़ यहाँ पर disaster है, उससे tackle कर सके, जैसे कि हमारा disaster हो गया भी यहाँ पर COVID-19, तो जल्दी सा हम लोग PMCare Fund के बारे में जान लेता है, जिसको नहीं पता है, वो आज देख लो PMCare Fund के बारे मे तो आज मैंने इसमें add कर दिया है, तो इसकी full form क्या है, Prime Minister Citizen Assistance Relief in Emergency Situation Fund, और यह create करा गया 28 March 2020 को, यहाँ पर COVID-19 को देखते में यह काम करा गया, और इसके जो और भी members क्या क्या है, इसका काम क्या है, फंड का यह जो combat करेगा आने वाली situations को भी, और जो यहाँ पर relief efforts दिलाएग अमिशाजी यहाँ पर और भी members हैं, जो साथ में आपर मिलकर इस body code run करेंगे, उसके बाद आगे चलते हैं, आगे और का important news है हमारे लिए उसके बारे में बात करते हैं, तो चलते हैं आगे, आगे next है हमारे लिए हाँ पर last news है, वो NCD को लेकर है, यहाँ पर economy के point of view से बहु आगे join कर लेना, non-convertible debenture होता है, यह financial instrument है, जो कि use कर जाती है, companies के दवारा कि जो long term capital उसको raise करा जाए, ठीक है, और यहाँ पर इसे non-convertible debenture क्यों कहा है, क्योंकि कुछ debentures ऐसे होता है, जो convert हो जाता है, shares में, ठीक है, एक certain point of time के बाद में, लेकि यह जो है, यह convert नहीं होता है, इस वएसे यहाँ पर non-convertible debenture का गया है, और debenture क्या होता है, इसकी definition जान लेता है, debenture एक long term bond है, जो कि company के द्वारा issue करा जाता है, ठीक है, और या फिर unsecured loan, unsecured loan के नाम से याद रख लेना, unsecured loan है, जो यह company issue करती है, ठीक है, इसको non-convertible debentures को, जो इसके बारे में काफी सारे बाते जान लिए, तो guys, यहाँ पर होता है, आज का हमारा lecture खता मिलेंगे आपसे कल, आज के लिए bye-bye, और चैनल को subscribe कर देना और telegram join कर लेना,